हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का चैनल पे। आज मैं काफ़ी दिन के बाद वीडियो अपलोड कर रही हूँ। तो सबसे पहले तो आप सभी को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएँ। और मैं dhanteras के दिन सोच रही थी कि मैं वीडियो अपलोड करूँ, उसका एक रीज़न था, लेकिन फिर काम के चलते मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पाई। तो बस आज यूँ ही मन किया कि आज मैं यूट्यूब चैनल पे वीडियो अपलोड करूँ और दिखाऊँ आपको कि क्या चल रहा है मेरे garden में। तो विंटर की तैयारी आप सभी के यहाँ चल रही होगी, मेरे यहाँ भी चल रही है। काम थोड़ा स्लो है, लेकिन बस अब जल्दी से मुझे विंटर की तैयारी करनी है ताकि बहुत सारे फूल हमारे garden में खिल सकें। यहाँ पे देखिए हमने जो जिंजर लगाई थी वो काफ़ी अच्छी ग्रो हो गई है। और अभी मैंने कहा कि मुझे dhanteras pe वीडियो अपलोड करना था, उसका जो खास रीज़न था वो है ये। आ, ये संजोग कहें या सौभाग्य, पिछले तीन साल से ऐसा होता आ रहा है कि dhanteras के दिन पे ही मुझे हल्दी के फूल के दर्शन होते हैं। फूल तो पहले से बनता होगा, लेकिन ऐसा हुआ है कि dhanteras के दिन पे ही मैंने इस फूल को अचानक से देखा है और ये पिछले तीन साल से ऐसा ही होता आ रहा है। तो इस साल भी dhanteras के जस्ट एक दिन पहले मैंने इस फूल को देखा था, तो मुझे लगा था कि ये सच में बहुत बड़ा सौभाग्य है कि हल्दी के फूल को वैसे ही शुभ माना जाता है और इतने शुभ दिन पे इसका दर्शन होना सच में ये किसी सौभाग्य से कम नहीं है। तो यहाँ पे देखिए आज मैं धनिया हार्वेस्ट करने आई थी, तो मैं धनिया भी हार्वेस्ट करूँगी और सोचा थोड़ा सा एक छोटा सा वीडियो मैं अपलोड कर लेती हूँ, क्योंकि dhanteras के दिन मैं अपलोड नहीं कर पाई थी। तो धनिया हमारी काफ़ी अच्छी ग्रो हो रही है। ये जो धनिया है इसके बीज मैंने एक महीने पहले डाले थे और इसका हार्वेस्ट भी मैं ले चुकी हूँ एक से दो बार पहले, पत्तियाँ पत्तियाँ ऊपर से कट करके, और आज भी मैं पत्तियाँ ही कट करूँगी। इस बार मैंने धनिया थोड़े बड़े ग्रो बैग में यानी बारह बाई बारह इंच के ग्रो बैग में डाले हैं, तो मुझे लगता है कि इसका और ज़्यादा अच्छा रिज़ल्ट देखने को मिला है। तो इस विंटर में मैं फ्लावरिंग प्लांट्स तो बहुत सारे ग्रो करूँगी, लेकिन सब्जियाँ थोड़ा लिमिट में ग्रो करूँगी, क्योंकि होता ये है फ्रेंड्स कि हम हर तरह की सब्जियाँ लगाने में लग जाते हैं और फिर उतना टाइम ना होने की वजह से केयर नहीं कर पाते। मेरे साथ तो ऐसे ही होता है। तो मैं काफ़ी कुछ जो है नहीं ग्रो करूँगी जो अच्छे से ग्रो नहीं होता या फिर जिसका पूरे सीज़न में सिर्फ एक हार्वेस्ट मिलता है, जैसे कि कॉलीफ्लावर हो गया, कैबेज हो गया, तो इनका जो है पूरे सीज़न में एक ही हार्वेस्ट मिलता है। तो मैं इसे नहीं ग्रो करूँगी और शायद मैं पोटैटोज़ भी नहीं ग्रो करूँगी। तो बस मैं लीफी वेजिटेबल और कुछ ऐसी सब्जियाँ जो कि ईज़िली ग्रो हो जाती है, जैसे बैंगन हो गए, मिर्च हो गया और आ, मूली हो गई, ये सब मैं ग्रो करूँगी। तो देखिए कितना अच्छा हमें ज़बरदस्त जो है हार्वेस्ट मिला है धनिए का। बहुत अच्छे से हमारे ये धनिए ग्रो हुए और पूरी जो है प्लेट भर चुकी है। दोस्तों ये देखिए, ये यूफोरबिया मिली है जिसमें काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग आती है और इस समय बहुत अच्छी फ्लावरिंग मेरे इस प्लांट पे हो रही है। इस प्लांट की ये बात मुझे अच्छी लगती है कि इसमें जब भी फ्लावर आते हैं तो वो काफ़ी दिनों तक बने रहते हैं। इसका पूरा बंच इसी तरह से बना रहता है। और यहाँ पे देखिए काफ़ी सारे एरिका पाम आपको देखने को मिल रहे होंगे और भी प्लांट्स। ये अभी कुछ ही दिन पहले नर्सरी से आए हैं। तो जैसे कि मैंने बताया था कि मैं प्लांट सेलिंग का काम भी करती हूँ, तो अभी मैंने पॉट सेलिंग का काम भी स्टार्ट किया है। सेरेमिक पॉट्स जो है वो भी मैं सेल करती हूँ, उसी के लिए मैंने कुछ प्लांट्स मंगाए हैं। तो ये काम भी मेरा अभी साइड में चल रहा है, जिसके चलते मैं बिज़ी थी। तो okay friends, bye, happy gardening.